हेलो दोस्तों, आज के इस video में हम लोग DOL starter circuit for induction motor के बारे में सीखेंगे यूजिंग PLC। DOL starter के कंसेप्ट को हमने पार्ट वन में ऑलरेडी क्लियर कर लिया है। इसमें हम लोग सेम सर्किट को PLC में कैसे इम्प्लीमेंट करते हैं वो देखेंगे। PLC जो है programmable logic controller है। इसका मतलब ये है कि इस ये कंट्रोलर है जिसके अंदर लॉजिक होगा और उसको इनपुट मिलेंगे, वो इनपुट को लॉजिक में डालेगा और जो आउटपुट आएगा उससे आउटपुट डिवाइसेस को वो ऑपरेट करेगा। तो सिंपली जो रिले लॉजिक का काम PLC करता है। तो चलिए हम लोग देखते हैं कैसे इसको इम्प्लीमेंट करना है। पहले पावर डायग्राम बना लेते हैं। सिंगल लाइन डायग्राम पावर का हम लोग बनाएंगे। पहले एमसीबी, उसके बाद पावर कॉन्टेक्टर, कॉन्टेक्टर, इसके बाद ओवरलोड, और इसके बाद हमारा मोटर लगा हुआ है। तो जैसा कि आप लोग सिंगल लाइन डायग्राम में देख सकते हैं, एमसीबी यूज़ किया गया है, कॉन्टेक्टर है एक, और ओवरलोड रिले है और मोटर है। इसके बाद देखते हैं कि PLC में क्या-क्या इनपुट रहेगा और क्या-क्या आउटपुट रहेगा। तो इनपुट में हमारे सेंसर होंगे, आउटपुट में हमारे रिलेज होंगे, या फिर कॉन्टेक्टर होगा, या फिर आपका इंडिकेटर होगा। PLC का कॉन्फ़िगरेशन हमारा कुछ इस तरीके से रहता है। PLC के इंटरनल सर्किट को चार पार्ट में आप डिवाइड कर सकते हो। पहला सेक्टर है सीपीयू। सीपीयू का मतलब हो गया सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसमें कि सारे प्रोसेसिंग का काम होगा। सेकेंड यूनिट है प्रोग्राम, जो कि आप बनाएंगे, प्रोग्राम एंड डाटा। हमारा जो भी डाटा रहेगा वो एक सेक्टर में स्टोर होता है। इसके बाद कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन कार्ड होता है इसमें, और input output interface, input output interface. ये हमारा आउटपुट हो गया, ये हमारा इनपुट हो गया। तो PLC में सेंसर के जो वैल्यू होंगे वो इन आएंगे और PLC उसको अपने लॉजिक में चेक करेगा और जो भी उसका रिजल्ट आएगा वो उसको आउटपुट में सिग्नल देगा। तो बेसिकली ये सिंपल सा PLC का फंडा है। और हम लोग अभी DOL starter के लिए क्या-क्या इनपुट है और क्या-क्या आउटपुट है वो लिख लेते हैं। पहला इनपुट होगा हमारा इमरजेंसी स्टॉप पुश बटन, जिसको हम लोग डोनेट करेंगे एक्स जीरो से।
दूसरा इनपुट हमारा होगा स्टॉप पुश बटन, जिसको हम लोग डोनेट करेंगे एक्स वन से। तीसरा इनपुट होगा हमारा स्टार्ट पुश बटन, जिसको डोनेट करेंगे एक्स टू से। चौथा इनपुट होगा ओवरलोड, जिसको डोनेट करेंगे एक्स थ्री से। इसके बाद आउटपुट देखते हैं हम लोग क्या क्या रहेगा। पहला relay of power contactor, donate करेंगे इसको वाई जीरो से। दूसरा है हमारा मोटर ऑन इंडिकेटर। इसके बाद PLC का हार्डवेयर डायग्राम बनाएंगे और इसमें इनपुट आउटपुट को कैसे कनेक्ट करना है वो शो करेंगे। जनरली PLC में इनपुट पोर्ट होता है जिसको डोनेट कर सकते हैं वी से, और एक कॉमन पोर्ट होता है तो उसको कॉमन लिख देते हैं उसकी जगह पर। और वोल्टेज का कितना ले कितना वोल्टेज रहेगा ये जनरली अलग अलग PLC के लिए अलग अलग है, तो उसको हम हम लोग वी से डोनेट कर रहे हैं। पहला एक्स जीरो, दूसरा एक्स वन, तीसरा एक्स टू और चौथा एक्स थ्री। इसी तरीके से आउटपुट पोर्ट को हम लोग Y zero, Y one, Y two और वाई थ्री से। इसी तरीके से आउटपुट पोर्ट हमारा V one, Y zero, Y one, Y two, Y three. पहला emergency stop push button. Emergency stop push button जो है जनरली एनसी में ही रहता है, तो हम लोग इसका एनसी कॉन्टैक्ट ही यूज़ करेंगे। दूसरा इनपुट हमारा स्टॉप पुश बटन है, यहाँ पे हमने एनओ कॉन्टैक्ट यूज़ कर लिया है। और एक्स थ्री ओवरलोड, ओवरलोड का एनसी कॉन्टैक्ट ही यूज़ कर रहे हैं। कॉमन टर्मिनल को आउट में निकाल दिया है। तो इनपुट साइड हम लोग रिप्रेजेंट कर चुके हैं। आउटपुट में देखते हैं आर वन, दूसरा are to, तीसरा आर थ्री और चौथा आर फोर, और इसका कॉमन टर्मिनल जो है कॉमन में ही कनेक्ट कर देंगे। तो ये हो गया हमारा हार्डवेयर का डायग्राम। और इसको PLC में कैसे यूज़ करना है इसके लिए Ladder diagram हम लोग देखेंगे। पहले हम लोग समझते हैं कि इमरजेंसी स्टॉप और stop push button, on push button और ओवरलोड को PLC में कैसे यूज़ करना है, उसका कंसेप्ट क्या है वो देखेंगे। इसमें देखेंगे कि इनपुट में अगर हम लोग एनओ यूज़ कर रहे हैं और उसका लेडर में अगर एनसी में यूज़ कर रहे हैं तो और या एनओ में यूज़ कर रहे हैं तो आइडियल मोड में और एक्टिव मोड में वो एनओ रहेगा या एनसी रहेगा। इनपुट सेंसर अगर एनओ है और अगर लेडर में इसको एनओ फॉर्म में यूज़ करते हैं तो आइडियल मोड में ये एनओ ही रहेगा और एक्टिव मोड में ये एनसी हो जाएगा। सिमिलरली एनओ इनपुट को लेडर में एनसी फॉर्म में यूज़ करते हैं तो आइडियल मोड में ये एनसी रहेगा और एक्टिव मोड में ये एनओ हो जाएगा। दूसरा वाला केस हम लोग Ladder diagram बना के समझते हैं। नॉर्मल कंडीशन में एक्स जीरो को अगर प्रेस भी नहीं करेंगे फिर भी वाई जीरो ऑन हो जाएगा। अगर एक्स जीरो को प्रेस करते हैं तो वाई जीरो हमारा ऑफ हो जाएगा। मतलब उल्टा, आप एक्स जीरो को प्रेस करोगे तो वाई जीरो ऑफ, प्रेस नहीं करोगे वाई जीरो ऑन। सेम चीज हमने यहाँ पे टेबल फॉर्म में प्रेजेंट किया है। दूसरा केस है अगर इनपुट को एनसी फॉर्म में यूज करते हैं और लेडर में इसको एनओ फॉर्म में यूज करेंगे तो आइडियल मोड में ये एनसी रहेगा और एक्टिव मोड में ये एनओ रहेगा। सिमिलरली अगर एनसी इनपुट को हम लोग लेडर में एनओ एनसी की तरह यूज करते हैं तो आइडियल मोड में ये एनओ रहेगा और एक्टिव मोड में ये एनसी रहेगा।
Ladder diagram का प्रोग्राम हम लोग डेल्टा डब्ल्यूपीएल सॉफ्टवेयर में बनाएंगे और इसमें ही सिमुलेटर का भी ऑप्शन है, जिससे कि हम लोग अपने प्रोग्राम को चेक भी कर पाएंगे कि वो सही है कि नहीं सही है। PLC के हार्डवेयर में हमने इमरजेंसी के लिए एनसी कॉन्टेक्ट यूज किया हुआ है, तो यहाँ पे हमको ऑब्वियसली एनओ कॉन्टेक्ट यूज करना पड़ेगा। एनओ कॉन्टेक्ट आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर आप टाइप करके भी इसको ला सकते हैं। क्लिक करेंगे एल डी X zero. इसके बाद स्टॉप पुश बटन है, वो हम लोग एनओ में यूज किए हैं तो यहाँ पे एनसी आएगा। इसके बाद स्टॉप पुश बटन आएगा, हार्डवेयर में हम लोग एनओ में यूज किए हैं तो यहाँ पे उसका एनसी यूज करना है, तो इसका कमांड है L D I X one. Okay, same चीज आप यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हैं लाइक दिस, इसको क्लिक किया और ड्रैग करके यहाँ पे ले आएंगे। सेम सिंबल को आप यहाँ से मेनू से भी उठा सकते हैं, को जो सिंबल आपको यूज करना है, लाइक नॉर्मली क्लोज अगर यूज करना है तो उस पर डबल क्लिक कीजिए। इनपुट या आउटपुट में कौन सा यूज करना है वो वहां यहाँ पे डिफाइन कीजिए। लाइक मैं डिफाइन करता हूँ एक्स टू, तो ये सिलेक्ट हो जाएगा, आपका एक्स टू आ गया। इसके बाद ऑन के लिए एक पुश बटन है जो कि एनओ में है, तो उसको एनओ में ही रखना हमको, एक्स टू। ये दोनों लाइन क्लियर है, यहां तक आपका सप्लाई आ ही रहा है। X zero emergency stop, X one stop push button. इसके बाद एक ओवरलोड आएगा, ओवरलोड हमारा एनसी में कनेक्ट है हार्डवेयर में, तो यहाँ पे एनओ कॉन्टेक्ट यूज करना पड़ेगा। इसके बाद पुश बटन जो कि मोटर को ऑन या ऑफ करेगा, तो पुश बटन हमारा ऑन वाला एनसी में एनओ में है हार्डवेयर में, और यहाँ पे भी हार्डवेयर एनओ ही यूज करना है, मींस जब हम उसको प्रेस करेंगे तभी ये एनसी में कन्वर्ट हो। लगा देते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं आपका लाइन एटलीस्ट यहाँ तक सप्लाई आ, आ रहा है, मतलब क्लियर है। X2 जब प्रेस करेंगे तो Y0 ऑन हो जाएगा, X2 जब रिलीज करेंगे तो Y0 ऑफ हो जाएगा। तो Y0 को एक बार प्रेस करने पे कॉन्टिन्यूअस होल्ड करने के लिए एक होल्ड ऑन कॉन्टेक्ट यहाँ पे लगाना पड़ेगा। ओके, मोटर ऑन इंडिकेटर के लिए मोटर के पैरेलल में Y1 लगाएंगे, Y1। सेम चीज आप लोग कमांड से भी लिख सकते हैं, लाइक Y1 को लिखने के लिए आपको लिखना पड़ेगा आउट Y1। इन मोटर ऑफ के लिए एक इंडिकेटर लगाना है जो कि Y, Y2 से कनेक्ट है। यहाँ से एक Y0 का कॉन्टेक्ट यूज करेंगे जो कि NC रहेगा, उसके बाद Y, Y2 के कॉइल को देंगे।
ये तीन आउटपुट हमारे कनेक्ट हो गए हैं। चौथा आउटपुट है हमारा ओवरलोड का, कि ओवरलोड जब हमारा ट्रिप होगा तो एक इंडिकेटर आए। ओवरलोड का इनपुट हमारा X3 है, नॉर्मल कंडीशन में एनसी, एनसी में रहेगा। ओके, तो इस यहाँ पे हम लोग एनसी यूज करेंगे, तो कॉइल से कनेक्ट कर देंगे Y3। ये लॉजिक डेवलप हो गया है DOL STARTER के लिए। चलिए इसको टेस्ट करते हैं।
इसके बाद सिमुलेशन मोड को ऑन करेंगे। इसके बाद ऑनलाइन मोड के सिंबल को क्लिक करेंगे, जिससे कि ये सिमुलेशन ऑनलाइन मोड में चला जाएगा।
लेडर लॉजिक अभी ऑनलाइन मोड में चला गया है। पहले तो हम लोग इनपुट को सेट कर लेते हैं। एक्स जीरो इमरजेंसी स्टॉप है जो कि एनसी में कनेक्ट है, टर्मिनल पे कॉन्टिन्यूसली सप्लाई है, सेट ऑन कंडीशन में सप्लाई को पास करेगा। एक्स वन जो है स्टॉप पुश बटन है जो कि एनओ में कनेक्ट किया गया है, तो यहाँ पे इसको एनसी में रखना पड़ेगा। इसी तरीके से आपका एक्स थ्री जो है ओवरलोड है, ओवरलोड आपका एनसी में यूज किया गया है, तो यहाँ पे इसको सेट ऑन करना पड़ेगा। ये आपका कंडीशन है इनपुट का। तो आप देख सकते हो Y2 ऑन है, इसका मतलब मोटर हमारा ऑफ कंडीशन में है। X2 को प्रेस करते हैं मोमेंट्री, तो Y0 हमारा ऑन हो गया है और Y0 के कांटेक्ट से Y0 को कॉन्टिन्यूसली होल्ड ऑन मिल रहा है और Y1 भी ऑन है, मतलब MOTOR ON इंडिकेटर है ये। अभी देखते हैं X1 को प्रेस करेंगे, प्रेस करते ही Y0 और Y1 ऑफ हो गया और ये फिर से अपने नॉर्मल पोजीशन में आएगा, तो Y2 ऑन हो जाएगा, मतलब मोटर ऑफ कंडीशन में है। फिर से मोटर को ऑन करेंगे। अभी ओवरलोड को ट्रिप करते हैं। ओवरलोड को जैसे ही ट्रिप करेंगे ओवरलोड ट्रिप का सिग्नल ऑन हो जाएगा और मोटर आपका ऑफ, ऑफ हो जाएगा, उसका इंडिकेटर नहीं आएगा। MOTOR ON भी नहीं होगा, उसका भी इंडिकेटर नहीं आएगा और Y0 भी ऑफ रहेगा। तो ये प्रूफ करता है कि आपका सिमुलेशन मॉडल ओके है। और इसमें आप लोग देख रहे हो कि इनपुट में आपको सिग्नल देना है, आउटपुट में आपके रिले या कनेक्टर कनेक्ट रहेंगे और Ladder diagram जो कि PLC के अंदर है वो रन करेगा और लॉजिक में इनपुट को सेंस करेगा और आउटपुट कमांड देगा। तो ये हमारा फंक्शन था DOL STARTER का।